आवाज को सूत्रों से जानकारी मिली है कि अप्रैल महीने में GST collection एक बार फिर रिकॉर्ड तोड़ सकता है। दरअसल ये रिकॉर्ड पिछले साल अप्रैल का ही है, जब एक लाख अड़सठ हजार करोड़ रुपए का कलेक्शन दर्ज हुआ था और उस वक्त जो E-Way Bill जनरेट हुए थे वो कर, करीब सात करोड़ अठा बयासी लाख के आसपास थे। लेकिन इस बार जो E-Way Bill जनरेट हुए हैं वो अपने आप में रिकॉर्ड है। इतिहास में अभी तक इतने E-Way Bill जनरेट कभी नहीं हुए थे। कुल जो E-Way Bill जनरेट मार्च में हुए हैं वो 9 करोड़ 9 लाख के आसपास हैं। तो इस E-Way Bill की वजह से माना जा रहा है कि GST collection इस बार काफ़ी बम्पर आ सकता है। इसके पीछे और भी कई सारी वजह हैं। दूसरी जो बड़ी वजह है वो है कंप्लायंस में सख्ती। कंप्लायंस में सख्ती हुई है, सरकार ने जो सीक्वेंशियल फाइलिंग को इम्प्लीमेंट किया है उसकी वजह से काफ़ी रिटर्न्स में बढ़ोतरी हुई है। और तीसरी जो बड़ी वजह है वो फाइनेंशियल ईयर का इफेक्ट, जो फाइनेंशियल ईयर एंडिंग है उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने रिटर्न दाखिल किया है और ख़ासतौर से जो क्वार्टरली रिटर्न पेमेंट दाखिल करते हैं उनका भी इफेक्ट इसी मार्च महीने में देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर ये सभी जो महत्वपूर्ण रीज़न है उसकी वजह से GST collection में एक बड़ा उछाल एक बार फिर से देखने को मिल सकता है।